नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप जान रहे हैं कि कोविड अभी भी भारत में अपने पैर पसारे हुआ है और थर्ड वेव आने की संभावना व्यक्त की गई है। उसी बीच एक नया वायरस, zika virus, जो कि केरल में अपना कहर दिखा रहा है, वहाँ पे कई सारे केस पता चले हैं। अब zika virus का केस जो है हमें महाराष्ट्र में भी देखने को मिल रहा है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर zika virus किस तरह का वायरस है और इसका प्रसार कैसे होता है और साथ ही इसके संबंधी और कौन-कौन से वायरस हैं जो इसी कैटेगरी में आते हैं। चलिए अपने वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं zika virus के ओरिजिन की। तो zika virus एक मच्छर जनित flavivirus है। flavivirus का मतलब होता है, फ्लेवस का मतलब होता है पीला, जो कि लैटिन वर्ड में होता है। तो ये पीले बुखार से संबंधित है। तो यह flavivirus है जिसमें पहली बार 1947 में युगांडा, जो कि अफ्रीका का एक देश है, वहाँ के बंदरों में पहचाना गया था। इसके बाद संयुक्त गणराज्य तंजानिया में मनुष्यों में इसे पहली बार देखा गया। इसके प्रसार की बात करें तो यह मुख्य रूप से एडीज मच्छर के द्वारा फैलता है, इसीलिए इसको वेक्टर बॉर्न डिजीज भी कहा जाता है। यह वही मच्छर है जिससे डेंगू, चिकनगुनिया और येलो फीवर होता है। इसके लक्षणों की बात की जाए तो इसके लक्षण बहुत हल्के होते हैं, कभी-कभी लोगों के अंदर इसके लक्षण दिखाई भी नहीं देते हैं। लेकिन इसमें बुखार, शरीर में दाने, कंजक्टिवाइटिस, मांसपेशियों और जोड़ों में दर्द, अस्वस्थता या सिर दर्द जो है वो इसमें शामिल रहता है। लेकिन मैक्सिमम टाइम पे कोई भी लक्षण दिखाई नहीं देते हैं। अगर यहाँ पर किसी गर्भावस्था के दौरान zika virus का संक्रमण हो जाए तो जो शिशु पैदा होता है उसमें माइक्रोसिफली, ये एक तरह का रोग होता है जिसमें सामान्य सिर के आकार से जो सर होता है वो छोटा हो जाता है और कई अन्य विकृतियां पैदा हो जाती हैं, जिस वजह से इन्हें जन्मजात zika सिंड्रोम कहा जाता है। अगर इसके उपचार की बात की जाए तो zika के लिए कोई खास अभी टीका और दवा उपलब्ध नहीं है, लेकिन इसके निपटने को लेकर अगर शुरुआती दौर पे हम सही तरीके से समझ पाएँ कि ये zika virus के द्वारा जनरेट किया गया रोग है तो हम यहाँ पर इसको कंट्रोल कर पाते हैं। बुखार और सिर दर्द से बचने के लिए रिहाइड्रेशन, एसिटामिफोन, इन सब चीज़ों को दिया जाता है, जिसकी वजह से zika virus पर कंट्रोल हो जाता है। तो हमें ये ध्यान देना है कि इस समय लगातार जो zika virus फैल रहा है तो उसको कंट्रोल करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है और मच्छरों को पैदा होने से अगर हम रोकेंगे तो यह वायरस जो है वो मनुष्यों में नहीं फैलेगा। तो आज के वीडियो में हम लोगों ने बात की zika virus की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, इस वीडियो को शेयर जरूर करिए।